नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Ranjan Dixit और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। ICICI prudential AMC एक नया एनएफओ लेकर आने वाली है, ICICI Prudential Nasdaq 100 fund of fund. ये एनएफओ जो है वो 27 सितंबर 2021 से सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन होगा और ये 11 अक्टूबर तक सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन रहेगा। ये नैस्डैक है क्या, इसमें निवेश करने से आपको क्या फ़ायदा और नुकसान हो सकता है, इसमें कितने रुपए से आप निवेश शुरू कर सकते हैं और इसमें निवेश करने से आपके ऊपर taxation का क्या फ़र्क पड़ेगा, ये सारी की सारी जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दूंगा। पहले समझते हैं कि आखिरकार ये नैस्डैक है क्या। जी, नैस्डैक जो है वो एक इंडेक्स है, जिस तरीके से हमारे यहाँ इंडिया में निफ्टी 50 और सेंसेक्स है। ये अमेरिकन इंडेक्स है जो न्यूयॉर्क सिटी बेस्ड है। इसमें जो स्टॉक्स हैं वो 100 लार्जेस्ट और मोस्ट एक्टिवली ट्रेडेड स्टॉक्स हैं। ये पूरा एक बास्केट जो है वो सबसे ज़्यादा ट्रेडेड स्टॉक्स का बास्केट है Nasdaq 100। Nasdaq 100 में फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर को छोड़कर लगभग सब तरीके के सेक्टर्स प्रेजेंट हैं, जैसे कि टेक्नोलॉजी, इसका वेटेज लगभग 53% का है। इसके अलावा 25% जो वेटेज है वो कंज्यूमर सर्विसेज जैसे कि फूड चेन्स हो गया, रिटेल स्टोर्स हो गए और आपका ट्रैवल सर्विसेज हो गया। इसके अलावा 9% हेल्थ केयर को, कंज्यूमर गुड्स को, इंडस्ट्रियल्स को, टेलीकम्युनिकेशन एटसेट्रा। और स्टॉक्स के इस इंडेक्स में सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो है एप्पल का 11.35%, उसके बाद जो है वो माइक्रोसॉफ्ट है जिसका 10.15% का वेटेज है। फिर आता है इसमें अमेजन 7.66% के वेटेज के साथ, यानी कि सबसे ज़्यादा जो वेट है वो इन तीन स्टॉक्स का है। इसके अलावा कुछ मशहूर नाम जो इस इंडेक्स में हैं वो हैं Facebook, Netflix, Tesla, Cisco, Zoom videos, Starbucks, Nvidia. ये सभी नाम किसी ना किसी तरीके से आज हमारी ज़िंदगी को प्रभावित कर रहे हैं। नेटफ्लिक्स बहुत पॉपुलर पॉपुलर है आज की डेट में, जिसने पूरी इंडस्ट्री को ही चेंज करके रख दिया। आज की डेट में हम लोग हर चीज़ अपने मोबाइल पे देख रहे हैं नेटफ्लिक्स के माध्यम से। माइक्रोसॉफ्ट हर किसी घर में आज की डेट में मेरे हिसाब से प्रेजेंट है। अमेज़न, हम सभी लोग कुछ ना कुछ अमेज़न से मंगाते ही रहते हैं। यानी कि ये सारे ही मशहूर स्टॉक्स जो हैं वो जिनको हम अच्छी तरीके से जानते हैं वो इस इंडेक्स के अंदर प्रेजेंट हैं। अब ये सब तो मैंने आपको नैस्डैक के बारे में बता दिया कि इसमें क्या-क्या स्टॉक्स हैं, ये कहाँ का इंडेक्स है। अब थोड़ा सा इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बात कर लेते हैं कि किस तरीके से इसने अभी तक परफॉर्मेंस दी है। तो चलिए इसको स्लाइड के माध्यम से समझते हैं।
ये ग्राफ 1 फरवरी सन 2000 से लेकर 24 सितंबर 2021 तक का मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपकी बेहतर समझ के लिए मैंने यहाँ पे प्राइसेस को सौ रुपये पर रीबेस किया हुआ है। यहाँ पे अगर आप देखें तो सन 2000 से लेके 2009 तक कोई खासा परफॉर्मेंस नहीं रही नैस्डैक के, लेकिन 2009 के बाद से नैस्डैक ने अच्छा परफॉर्म किया है। यहाँ अगर आप देखें तो सन 2009 से 2018 के बीच में नैस्डैक ने 100 के पॉइंट से 600 के पॉइंट को टच किया, यानी कि छः गुना पैसा किया है 2009 से 2018 के बीच में, यानी कि 9 साल में फंड ने छः गुना पैसा बना के दिया अपने निवेशकों को। और 2020 जो कि पिछले साल की गिरावट के बाद 24 मार्च 2020 से लेके अभी तक में फंड ने दो गुना पैसा बना के दिया है, यानी सितंबर 2021 तक लगभग डेढ़ साल में फंड ने, या इंडेक्स कहे कहा जाए सब अच्छी बात है कि जो नैस्डैक इंडेक्स है उसने पिछले डेढ़ साल में पैसा दोगुना किया अपने निवेशकों का। लेकिन एक बहुत बुरा दौर भी रहा निवेशकों के लिए जिन्होंने कभी एवरेज आउट करने के बारे में नहीं सोचा। जिस किसी ने भी 9 मार्च 2000 में पैसे लगाए थे तो 20 मार्च 2015 तक उसको वेट करना पड़ा वापस पैसों की रिकवरी के लिए। यानी आप देखिए 15 साल का एक लंबा इंतज़ार करना पड़ा निवेशक को। अगर उसने अपने पैसों को एवरेज आउट नहीं किया था निवेश को, तो नैस्डैक से कोई परफॉर्मेंस दिखाई नहीं पड़ी। वापस उसको अपने पैसों को रिकवर करने के लिए 15 साल वेट करना पड़ा। हालांकि अगर उसने सन 2002 में एवरेज आउट किया होता तो पैसा तेज़ी से रिकवर हुआ होता और 2009 में भी रिकवर वापस से एवरेज आउट करने के बड़े मौके आए। अब मैं आपको पाँच साल के रोलिंग रिटर्न के बारे में बताऊंगा सन 2000 से लेकर 24 सितंबर 2021 तक की। तो अगर आप देखें तो नैस्डैक में 12% नेगेटिव रिटर्न की भी प्रोबेबिलिटी रही पिछले सन 2000 से लेकर 2021 तक में, जबकि निफ्टी 50 में केवल नेगेटिव 0.49% की प्रोबेबिलिटी रही। एवरेज रिटर्न जो नैस्डैक ने दिया है 10.81% का, जबकि निफ्टी 50 ने 15.43% का एवरेज रिटर्न दिया। हायर साइड पे निफ्टी 50 39.21 और नैस्डैक 26.59%। 2010 के बाद से नैस्डैक की परफॉर्मेंस में काफ़ी सुधार देखा गया। तो मैंने यहाँ पे आपको 2010 से लेकर 2021 तक के भी पाँच साल के रोलिंग रिटर्न दिखा रहा हूँ, जहाँ पर ये चीज़ दिखाई पड़ रही है कि अगर कोई भी पाँच साल रुका है निवेश करके अपना, तो नैस्डैक ने कभी भी नेगेटिव रिटर्न नहीं दिया है और हमेशा बहुत अच्छा है, यानी 8.20% का रिटर्न बना के दिया है। हाइयर 25.79% और एवरेज 16.11% का रिटर्न मिला है निवेशकों को। जबकि निफ्टी ने पाँच साल में भी नेगेटिव, हालांकि बहुत माइन्यूट है नेगेटिव, ये 0.49% का रिटर्न दिया है नेगेटिव में, जबकि हाई 17.08%, एवरेज 10.80 रहा है। यहाँ पर मैं आपको हज़ार के पॉइंट्स जो उन्होंने कवर कर रहे हैं नैस्डैक ने, कितने ट्रेडिंग डेज लगे हर हज़ार पॉइंट पे दोबारा पहुँचने के लिए। तो यहाँ शुरुआत दिखाई है उन्नीस सौ सत्तानवे के हज़ार पॉइंट से 2000 होने में इसको तीन सौ इक्यासी ट्रेडिंग डेज लगे थे। सबसे ज़्यादा जो ट्रेडिंग डेज लगे इसको 4000 से 5000 होने में वो लगे बयालीस सौ पचपन ट्रेडिंग डेज, यानी कि लगभग 2000 सन 2000 के बाद से 2017 यानी 17 साल का इंतज़ार करना पड़ा हज़ार पॉइंट पर आने पे। उसके बाद से जो है वो हर साल अच्छा इसने अपने आप को प्रदर्शन करके दिखाया है। यहाँ पर सन 2010 से लेके अभी तक की मैं नैस्डैक और निफ्टी 50 का कंपैरिजन आपको दिखा रहा हूँ। तो अगर आप देखें तो रेड लाइन जो है वो नैस्डैक की है और ब्लू लाइन जो है वो निफ्टी 50 की है। तो अगर आप देखें तो ब्लू लाइन को यानी कि निफ्टी 50 को काफ़ी अच्छे मार्जिन से नैस्डैक ने बीट किया है। नैस्डैक ने दिया है पाँच सौ तिरसठ पॉइंट वन फोर परसेंट का रिटर्न, जबकि निफ्टी 50 ने two forty three point two six percent का रिटर्न दिया है। यानी कि नैस्डैक ने साढ़े पाँच गुना पैसा किया सन 2010 से लेके अभी तक में, और निफ्टी ने लगभग ढाई गुना पैसा किया है अभी तक में। इंटरनेशनल फंड्स में इन्वेस्ट करने से आपके पोर्टफोलियो तो डाइवर्सिफाई होता ही होता है, प्राइस वोलेटिलिटी कम होती है पोर्टफोलियो की, साथ साथ आपको करेंसी का डाइवर्सिफिकेशन भी मिलता है। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि 1947 में जो यूएस डॉलर था और हमारी इंडियन करेंसी दोनों इक्वल थे, लेकिन आज की डेट में जो है आप देखो यूएस डॉलर काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। तो जब हम यहाँ पे निवेश करते हैं तो हम अपनी इंडियन करेंसी में इन्वेस्टमेंट करते हैं और वहाँ पे जाके यूएस डॉलर्स में निवेश होगा। जब भी कभी आप भुगतान लेंगे तो वापस वहाँ यूएस डॉलर्स में भुगतान होगा और जो कन्वर्ट होकर आपको इंडियन करेंसी में मिलेगा। तो डॉलर के अप्रिशिएट होने का भी आपको फ़ायदा मिलेगा इंटरनेशनल फंड में, इस फंड में निवेश करने का। अब बात करते हैं कि क्या taxation रहेगा। चूंकि ये एक इंटरनेशनल फंड है, इंटरनेशनल फंड्स में जो है वो taxation, डेट फंड्स का taxation लगता है। यानी कि अगर आपने आज निवेश किया और तीन साल से पहले आप पैसे को निकालेंगे तो ये शॉर्ट टर्म गेन ट्रीट किया जाएगा और आपके टैक्स स्लैब के अनुसार ही इस पे टैक्स आपको देना पड़ेगा गेन्स के ऊपर। अगर आपने तीन साल के बाद पैसा निकाला तो आपका ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में जाएगा और पोस्ट इंडेक्सेशन यानी महंगाई दर के बाद जो भी आपने रिटर्न कमाया है उस पर आपको 20% का टैक्स देना पड़ेगा। सपोज आपने कमाया 12% का रिटर्न और आपका जो इंडेक्सेशन कॉस्ट लगी वो 5% की लगी, तो आपने जो 7% जो अर्न किया है उस पर 20% टैक्स जाएगा, not on entire 12%। तो आपको इंडेक्सेशन का फायदा मिलेगा अगर आप तीन साल से ज़्यादा इस फंड में बने रहेंगे तो।
इस फंड में मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ से निवेश शुरू किया जा सकता है और एक रुपए के मल्टीपल में आप कितना भी चाहे निवेश कर सकते हैं। पाँच सौ रुपये एडिशनल इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। सौ रुपये, सिर्फ सौ रुपये से आप इस फंड में एसआईपी भी शुरू कर सकते हैं। इसमें किसी भी तरीके का एग्जिट लोड नहीं है, यानी कि आज निवेश करके आप कभी भी पैसा निकालना चाहें तो आप बगैर एग्जिट लोड दिए पैसा निकाल सकते हैं। ये एक अच्छी ऑफरिंग है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की तरफ से। हालांकि सेम यही इंडेक्स फंड और एएमसीज में भी अवेलेबल है, जैसे कि कोटक में, मोतीलाल ओसवाल में। लेकिन चूंकि ये एक अच्छा इंडेक्स है जिसने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिया और सन 2010 के बाद से कंसिस्टेंटली बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देता चला आ रहा है और पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन के लिहाज से भी ये एक आपके लिए उपयोगी फंड साबित होगा। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच शेयर करना मत भूलिएगा। और कोई भी सवाल हो अगर आपके तो प्लीज़ कमेंट करके मुझसे पूछिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों का जवाब दूं। Thank you.